पीएम किसान मित्रा सेवा लॉन्च कर दिया गया है। तो इसमें आपको क्या बेनिफिट्स और क्या फैसिलिटी मिलने वाले हैं, तो इसमें आपको कोई सा भी जानकारी आपको खुद से ही अपने घर बैठे देख सकते हैं अपने मोबाइल पे। किसान बंधुओं के लिए बहुत इजी तरीका और सरल तरीका है ये। अपना मोबाइल नंबर टाइप करना है और उसे सेंड करना है और कोई भी जानकारी जैसा कि आपका किस्त नहीं आया हो, आपका केवाईसी स्टेटस चेक करना हो, तो किसी भी जानकारी के लिए इसे आप यूज कर सकते हैं। तो उसके लिए हमें गूगल क्रोम को ओपन कर लेना है और इसमें लिखना है पीएम किसान। पीएम किसान लिखने के बाद सबसे ऊपर वाले लिंक पे क्लिक कर देना है कुछ इस तरह। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मोदी सरकार की गारंटी किसानों को हर साल छः हज़ार, Pm Kisan Samman Nidhi Yojna के पाँच साल बेमिसाल, मतलब पाँच साल हो चुका है इस इस स्कीम को लॉन्च हुए। तो हमें यहाँ पे टिक लगा देना है और उसके बाद हमें देख सकते हैं कुछ इस तरह से इंटरफेस आ जाएगा आपके सामने। तो यहाँ पे आपको न्यू फार्मर रजिस्ट्रेशन है और ई के वाई सी है और यहाँ पे now your status. तो हमें उस पर क्लिक नहीं करना है, हमें यहाँ पे क्लिक करना है। आप देख ध्यान से देखेंगे ये जो हिल जो रहा है ना, नीड हेल्प आस्क किसान मित्रा, तो इस पर क्लिक करना है हमें। तो इस पर क्लिक जैसे ही आप करेंगे तो कुछ इस तरह से इस पेज पे आके आपको रीडायरेक्ट हो जाएंगे आप। तो वहाँ पे देख सकते हैं किसान ई मित्र खुल चुका है यहाँ पे। तो यहाँ पे सबसे पहले तो आपको अपना भाषा सेलेक्ट कर लेना है, हिंदी है, बंगाली है, मराठी है, तमिल है, इंग्लिश है, जो भी आपको करना है। तो मैं हिंदी को सिलेक्ट कर देता हूँ और उसके बाद आपको जो भी समस्या है, मुझे मेरी अंतिम किस्त भुगतान नहीं नहीं मिली, मेरे किसान खाते की स्थिति कैसे जानें।
Hindi.
तो आपको जो भी दिक्कत है, आपको यहाँ पे अपना मोबाइल नंबर हो या आधार नंबर हो, जो भी है, यहाँ पे देख सकते हैं लिख लिखा जा रहा है। अपना प्रश्न टाइप करें या माइक बटन का उपयोग करें, बोले, बस माइक बटन को स्पर्श करें और अपना प्रश्न रिकॉर्ड बंद करके फिर से माइक पर बटन को स्पर्श करें। मतलब जैसे जो भी बोलेंगे लिख जाएगा और ये तीर के बटन पे क्लिक करेंगे तो मैसेज चला जाएगा। तो मेरा किस्त नहीं आया है तो मैं इस वाले पे क्लिक करूँगा, ये वाले, इस वाले पे मुझे मेरी अंतिम किस्त की भुगतान नहीं मिली, तो मैं इस पर क्लिक करता हूँ और इस तीर पे फिर से क्लिक करना है आपको। तीर पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे लिखेगा, प्रिय लाभार्थी, आपका विवरण प्राप्त करने के लिए आपसे अनुरोध करता हूँ कि अपना आधार संख्या या पीएम किसान पंजीकरण संख्या या मोबाइल नंबर, इन तीनों में से कोई भी एक चीज़ को दर्ज करें यहाँ पे। तो मैं अपना मोबाइल नंबर दर्ज करता हूँ और इस तीर पे फिर से आपको क्लिक करना है आपको यहाँ पे।
तो यहाँ पे पीएम लाभार्थी आपसे अनुरोध है कि कृपया अपने पंजीकृत मोबाइल नंबर पर आपको एक बार पास ओटीपी भेजा गया है। तो ये ओटीपी आ चुका है आपका, देख सकते हैं यहाँ पे ये उनहत्तर बासठ। तो आपको यहाँ पे उनहत्तर बाईस टाइप कर देना है यहाँ पे और फिर से तीर पे क्लिक करना है। तीर पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपका जो भी प्रॉब्लम होगा यहाँ पे लिख के आ जाएगा, किस वजह से आपका पेमेंट नहीं आया है, किस्त नहीं आया है, जो भी समस्या होगा क्लियर में यहाँ पे लिखा जाएगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं मेरा पंजीकरण संख्या भी आ चुका है और ई के वाई सी भी पूरा हो गया है। तो यहाँ पे लिखा जा रहा है, प्रिय मोहम्मद अंजार, मैंने आपकी स्थिति की जांच की है और पाया है कि आपका बैंक खाता आपके आधार से जुड़ा नहीं है, इसीलिए लाभ नहीं जारी नहीं किए गए हैं। तो मेरे बैंक अकाउंट में मेरा आधार नंबर लिंक नहीं है, इसीलिए डीबीटी भुगतान के लिए समक्ष करें। तो मुझे अपना बैंक अकाउंट में आधार संख्या को ऐड आधार नंबर जुड़वाना होगा, उसके बाद ये पेमेंट आएगा। तो ठीक इसी तरह आपके साथ कोई सा भी समस्या हो तो यहाँ पे लिख भी सकते हैं और यहाँ पे सेंड करके आपको पता लग जाएगा। तो बहुत सिंपल तरीका है और सरल तरीका है। तो वीडियो कैसा लगा हो कमेंट करके ज़रूर बताएं और साथ ही चैनल पे अगर पहली बार है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, वीडियो को लाइक ज़रूर करें। तो जैसे कि मैं पीएम किसान मोबाइल ऐप के माध्यम से स्वयं पंजीकरण कैसे कर, कर सकता हूं, तो ये भी आ जाएगा। तो ये इस पर टिक करना है और यहाँ पे जैसे ही आप करेंगे यहाँ पे लिख, लिख लिखा जाएगा आपका। तो ठीक इसी तरह आपको कोई सा प्रॉब्लम हो तो यहाँ पे आप लिख भी सकते हैं और सेंड करके आपको प्रश्न कर सकते हैं आप उससे, और वो उत्तर दे मिलेगा आपको वहाँ पे।